गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आ जाओ सभी, आपकी एक और क्लास शुरू हो चुकी है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने PVRstudy में। साथियों, ये आपकी चौथी क्लास होगी और वो कैसे, दो चर राशि में रैखिक समीकरण वाली चौथी नंबर क्लास। एक्सरसाइज चल रहा है थ्री पॉइंट वन से लेकर के three point five six seven जितना भी है पूरा देखेंगे। तो थ्री पॉइंट टू चल रहा है अभी, कौन सा है ये थ्री पॉइंट टू, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर टू तक पढ़ चुके हैं। साथियों, क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर ये दोनों एक जैसे हैं। इनमें क्या बताना है, संगत और असंगत। ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से बताएंगे, कंफर्म है समझ में आएगा। ये संगत और असंगत बताना है। कह रहा है कि दो समीकरण दिए गए हैं, इन्हें चेक करिए कि संगत हैं कि असंगत हैं। अगर संगत हैं तो इनको ग्राफीय विधि से हल भी करिए। तो चलिए देखते हैं क्या है पूरा लफड़ा। ये ध्यान से देखना, पूरा क्लास को देखना, और जो नए छात्र छात्राएं जुड़े हैं वो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। और मित्रों, अगर इस क्लास को आप PVRstudy for basic and, uh, D L Ed वाली क्लास पे देख रहे हैं चैनल पर, तो आप PVRstudy for tenth and twelfth courses, NCERT courses इस चैनल पे आ जाएं, ठीक ना, क्योंकि PVRstudy के तीन चैनल चलते हैं, याद रखना, अभी बताऊंगा लास्ट में, क्लास देखो पहले। तो इस समीकरण को आप इस रूप में लिखोगे और दूसरा वाला जो समीकरण है इसे भी क्या करोगे आप, इस रूप में लिखोगे। कहने का मतलब समझना, ये समीकरण एक बन गया, ये समीकरण दो बन गया। अब इनकी आप तुलना करोगे, और किससे तुलना करोगे, A one X plus B one Y plus C one equal zero वाला जो आप अभी तक करते आए हो ना, उसी से इसकी कंपेयर करोगे, ठीक ना। अब लिखिए, नई लाइन से लिखिए, दोनों में मैं पार्टीशन कर देता हूँ, टेंशन मत लो। अब लिखिए समीकरण एक की, समीकरण एक की A one X plus B one Y plus C one equal zero से तुलना करने पर, तो जब इसकी तुलना करोगे तो आप ध्यान दो, तो ए वन का मान तो यहाँ कुछ है नहीं, गुणांक कुछ नहीं तो वन होगा। बी वन का मान भी कुछ नहीं है, गुणांक क्या है, वन है, यानी कि ए वन का मान क्या होगा प्रिय मित्रों, ए वन एक होगा, बी वन क्या होगा, एक होगा, और सी वन निकालोगे तो क्या होगा, देखो यहाँ सी वन का मान क्या हो जाएगा, इससे माइनस फाइव, यानी कि सी वन क्या है, माइनस फाइव। ध्यान देना, अगला देखना। अब लिखो इसको, समीकरण दो की, समीकरण दो की A two X plus B two Y plus C two equal zero से तुलना करने पर, जल्दी लिखो, समीकरण दो की A two X plus B two Y plus C two equal zero से तुलना करने पर। चलो कर लेते हैं। यहाँ पर ए टू बराबर क्या आएगा, देखो यहाँ टू है, और बी टू बराबर क्या आएगा, देखो यहाँ माइनस टू है, और सी टू बराबर क्या आएगा, देखो यहाँ माइनस दस है।
तो ये हो गया साथियों A one A two B one B two C one C two सब आ गया। अब चलिए हम आगे देखते हैं क्या होती है कहानी जो हम आपको सुनाते हैं जुबानी। इसके पहले हमने आपको बताया था कि जब A one A two B one B two C one C two सभी बराबर होंगे तब क्या होंगे, कंडीशन बताया था, बताओ कमेंट करके। अगर ए वन ए टू बराबर हैं लेकिन इनके बराबर सी वन सी टू नहीं है तब क्या होगा, कंडीशन बताओ। मैंने पिछली क्लास में बहुत अच्छे से बताया है। और जब A one A two B one B two C one C two कोई ना बराबर हो तब क्या होगा, एक मैं बता देता हूँ, जब A one A two B one B two और सी वन सी टू कोई भी आपस में बराबर नहीं होंगे तो रेखाएं क्या करेंगी, प्रतिच्छेदित करेंगी, ठीक है ना। नोट कर लो जल्दी से इसको, इतना हो गया। फिर चलिए आगे चलते हैं। अब ध्यान देना, अब इसको हम ट्राई करेंगे, अपना मुख्य रूप जो है वो क्या है, यहाँ पे लिखो, चूंकि अब संगत असंगत चेक करेंगे, तो संगत असंगत चेक करने के लिए आप लिखोगे A one upon A two, निकाल लो इसको, A one one A two क्या है जल्दी से बताओ, कुछ तो करो यार, लिखा है सामने ना ये टू, ठीक, ओके। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना ए टू जो लिखा गया है वो प्लस टू, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं ना, नो इशू, ओके। चलिए ठीक है, अब बी वन बी टू निकालो पहले, अभी तो मैंने एक एक मान निकाला था यार, पहले इसको निकाल लेता हूँ तब। B one B two, B one देखो वन है और बी टू की बात करेंगे तो माइनस टू है, और देखना C one C two, C one और सी टू। अच्छा बी वन का मान क्या आया था, यक्स प्लस वाई, यही है कि माइनस में है, देख लो आप सभी मिला लो, नहीं तो बाद में चिन्ह वाला लफड़ा फंस जाता है ना। एक्स प्लस वाई ही था, प्लस में ही था, ओके कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। तो आप निकाल लो इसको। हम्म आ, यार बी टू का मान मैंने माइनस में लिखा है ना, ठीक है ना, बी टू का मान माइनस में लिखा है, सो एक मिनट रुकना, ये टू आई है ना, देखो यही टू आई तो मैंने यहाँ लिखा था, ये टू एक्स है, ये दस है, इधर आया तो माइनस हुआ, लेकिन ये टू आई माइनस कैसे होगा, ये माइनस नहीं होगा। इसको आप ऐसे एक लाइन खींच के प्लस कर लो बस, बाकी कुछ नहीं करना, माइनस को प्लस करने में आसान होता है, ठीक। तो इस तरह से आपका ये भी मान क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। सी वन सी टू की बात देखो, सी वन का मान माइनस पाँच है और सी टू का मान माइनस दस है। देखो बहुत ध्यान देना पड़ता है, नीचे ऊपर दोनों में माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा और पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस। यहाँ पर आपको एक बात नज़र आ रही होगी, A one A two B one B two और सी वन सी टू तीनों बराबर है, तीनों बराबर है ना। जल्दी से नोट कर लो इतना, उसके बाद मैं आगे बताता हूँ क्या होगा। आप जल्दी करो वीडियो को रोक करके या फिर स्क्रीनशॉट ले लो तुरंत, बहुत जल्दी फटाफट बिना देर करे हुए जल्दी करिए। हो गया ना।
जब तीनों बराबर हैं तो क्या होगा, आगे लिखना, A one equal A one upon A two equal B one upon B two equal C one upon C two आ गया, आपने देख लिए सब बराबर आ गया। अब नीचे लिखोगे अतः समीकरण युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। अगर ऐसी स्थिति आती है तीनों बराबर होते हैं तो समीकरण युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे और अतः क्या लिखोगे इसके आगे, इसलिए समीकरण युग्म क्या होंगे, संगत होंगे। अब नीचे लिखना, अब रेखा, पहला समीकरण क्या था, x plus y equal five है ना, x plus y equal five से, चाहे तो लिख लो समीकरण लिख लो चाहे रेखा लिख लो से। यहाँ से ध्यान देना, अगर यहाँ से यक्स निकालोगे तो ये पाँच माइनस वाई आएगा, क्या आएगा, पाँच माइनस वाई आएगा। अब लिखो y बराबर एक दो तीन क्रमशः, ठीक ना, ब्रैकेट में लिख लो क्रमशः रखने पर। तो देखिए ध्यान देना, अगर आप इसमें y का मान अलग अलग रखोगे तो x के मान अलग अलग आएंगे। तो साथियों चलो रख लेते हैं, x इक्वल पाँच माइनस वाई है तो y का मान जब एक रखोगे तो x का मान क्या आएगा, ध्यान देना, पाँच माइनस एक तो x का मान क्या आएगा, चार आएगा। Y का मान कितना रखा था, एक रखा था, y का मान एक रखा तो x का मान क्या आया, चार आया। ध्यान देना y इक्वल टू रखने पर क्या होगा, इसी में रखना है ना, तो x बराबर पाँच माइनस वाई की जगह पर दो रख दिया इसमें, तो x का मान क्या आ गया, तीन आ गया। इसी तरह से और भी कर लो, y इक्वल तीन रखने पर देखो जब इसमें y का मान तीन रखोगे ना तो भाई पाँच में से तीन घट जाएगा, दो आ जाएगा, यानी x का मान क्या आएगा, दो आएगा। अब देखो यहाँ पर तीन बिंदु मिल गए मित्रों, तीन बिंदु मिल गए। पहला ए बिंदु क्या मिला, x कामा वाई इक्वल चार कामा एक। दूसरा बिंदु मिला है x कामा वाई इक्वल तीन कामा दुई। तीसरा मिला है x कामा वाई इक्वल दो कामा तीन। जल्दी से इन बिंदुओं को लिख लो फटाफट, इतना फिर आगे लिखना, बहुत जल्दी करिए फटाफट, तुरंत नोट करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए या फिर वीडियो को रोक करके लिखिए, जल्दी करें। जो बिंदु आए थे उनको आगे लिख लेंगे हमें कुछ इस तरह से। अतः दिए गए समीकरण एक से प्राप्त बिंदु चार कामा एक, बी जो है दो कामा दो और दो कामा तीन है, अतः इन्हें हम या फिर जिसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं ना, y लिखा है, इधर लिखा है x equal five minus y, तो ये मान आए हैं। अब चलो इनको ग्राफ पे दिखा दो बस, ठीक ना। अब लिखिए ग्राफ पे इसको दिखाइए, जिसे आप लिख लेंगे क्या लिखा है, आलेखित करना। ये देखो ये ग्राफ है जिसे आप जानते हो बहुत अच्छे से, है ना साथियों। वो यक्स है, ये यक्स डैश है, ये वाई है, ये वाई डैश है, ठीक ना। मान कितना तक रखोगे, देखो अधिकतम मान तीन आया है, बस ज़्यादा नहीं रखना है। तो चलो रख लेते हैं वन टू थ्री, ये माइनस वन माइनस टू और minus three, minus one minus two और माइनस थ्री। ये देखो यहाँ पे तो जीरो होगा, ये वन इसके लिए है, यहाँ पे होगा वन टू थ्री। ध्यान देना कैसे बनेगा, चार कामा एक का मतलब हुआ मित्रों कि यक्स का मान चार है, वाई का मान एक है, यक्स पर चार बिंदु चलना है। तो यार थोड़ा सा और बढ़ा लो, ये देखो चार भी हो गया, चलो और प्लस में ही चलना है। तो यक्स पर चार बिंदु चलेंगे तो हम यहाँ आ गए, वाई पर एक कह रहा है, एक मतलब थोड़ा सा ही ऊपर जाना है, कहने का मतलब यहाँ कहीं है चार कामा एक, ध्यान देना ये बन गया चार कामा एक। अगला कह रहा तीन कामा दो, एक्स पर तीन चलना है मतलब यहाँ, वाई पर दो चलना है मतलब यहाँ, अरे ऐसे ना, ये ऐसे, तो ये तीन कामा दो हो गया, बहुत ध्यान से समझना। अगला बिंदु है दो कामा तीन, एक्स पर दो और वाई पर तीन, तो एक्स पर दो यहाँ पे होगा, वाई पर तीन मतलब यहाँ पे होगा, तो ये ऐसे जाएगा, मतलब यहाँ पे क्या आएगा दो कामा तीन। तो साथियों इस तरह से आपका ये ग्राफ बन के रेडी हो चुका है, जिसे आप तैयार कर लिए। ये ऐसे आप मिला दोगे तीनों लाइनों को काटती हुई और सीधी एक रेखा निकल जाएगी प्यार से, ऐसे एकदम सीधा जाएगा ये, कैसे एकदम सीधा ऐसे मिलाओगे पटरी से तो आ जाएगा, ठीक ना। तो ये हुआ आपका ग्राफ। इसे आप चाहो तो काट भी सकते हो ऐसे ले जा करके, ऐसे मतलब देखो प्रतिच्छेदित किया कि नहीं किया इसने, क्या किया, प्रतिच्छेदित किया। अगर एक सीधी रेखा आराम से खींचोगे स्केल रख के तो पूरा आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। <clears throat> मतलब वो क्या करेगी, उसको प्रतिच्छेदित करेगी, है ना। नोट कर लीजिए जल्दी से। तो ये आपका जो <clears throat> चौथा क्वेश्चन था, तीसरा था, उसका सारा सोल्यूशन इसमें हो चुका है। इसी तरह से हम अगला क्वेश्चन भी कर ले जाएंगे। और हर दिन ये क्लास देखना, आप इस क्लास को देख रहे हैं PVRstudy for NCERT solution. जी हाँ, PVRstudy for NCERT solution. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत कर लें। हो सकता है आप PVRstudy for basic and DElEd वाले चैनल पे इसे देख रहे हो तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी पे ये कंप्लीट क्लास होगी। और basic और डीएलएड वाले पे अब नहीं चलेगी, ये बंद होने वाला है, ठीक ना। तो basic और डीएलएड वाला छोड़ दो आप सभी और आ जाओ PVRstudy for NCERT solution. Special NCERT के सारे सोल्यूशन इस पे मिलेंगे। चलते हैं फिर, जय हिंद। अपना और अपनों का ख्याल रखना और अपने कैरियर को भी आगे बढ़ाना, कुछ अच्छा करना साथियों। बहुत जल्दी ही आपका कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं हम, आपके लिए तीन तीन क्लास लेके आएंगे एक साथ।